हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने आया हूं और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि क्या बचे हुए सिक्स मंथ में एक टॉप रैंक अचीव की जा सकती है, क्या बचे हुए सिक्स मंथ में NIMCET क्रैक किया जा सकता है, क्या बचे हुए सिक्स मंथ में आप अपने ड्रीम कॉलेज पहुंच सकते हैं। यस, ये एक बहुत सारे बच्चों के दिमाग में बहुत बड़ा कंफ्यूजन और बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि NIMCET 23 तक अगर मुझे पहुंचना है तो क्या मुझे स्टेप लेना चाहिए, क्या मुझे अब आगे बढ़ना चाहिए 23 के लिए या अभी छोड़ देना चाहिए। कुछ बच्चे ऐसा भी होते हैं कि प्रिपरेशन तो शुरू कर दी थी बट कुछ रीजन से उनका प्रिपरेशन कंटिन्यू नहीं हो पाया। अब उनको ये लग रहा है कि मुझे प्रिपरेशन छोड़ देनी चाहिए या कंटिन्यू करनी चाहिए। क्या जो बचे हुए सिक्स मंथ है उसमें हम अपना एक ड्रीम कॉलेज ले पाएंगे? तो आज इस टॉपिक पे हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। देखो यार, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं, ये जो सिक्स मंथ का आपका जर्नी है ये बहुत है। रीजन, NIMCET एग्जाम को हमारे यहाँ पे ACME ACADEMY में ऐसे भी बच्चे आए हैं जिन्होंने ऑल ओवर इंडिया 216 रैंक सिर्फ और सिर्फ 35 से 40 दिन में ली है। ऑल ओवर इंडिया 107 रैंक सिर्फ और सिर्फ लास्ट के एक डेढ़ महीने में ली है। यस, ऐसे बच्चे भी हमारे क्रैश कोर्स में जुड़ते हैं और यहाँ पर आते हैं जिनको उससे पहले NIMCET के बारे में कुछ पता नहीं होता है, सिर्फ NIMCET पे फोकस करते हैं, तभी उनको पता चलता है और आके एक डेढ़ दो महीने में ही वो लोग एक टॉप रैंक अचीव कर लेते हैं। तो यार जो चीज हो चुकी है उसको तो आप कर ही सकते हो, है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि एक एग्जाम्पल या दो एग्जाम्पल दिए, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो लास्ट तीन महीने में भी निकाल सकते हैं। आपके पास तो सिक्स मंथ है, सिक्स मंथ में तो डेफिनेटली बच्चे NIMCET क्रैक करते हैं और अपने करियर को अच्छा बना लेते हैं। हो सकता है कुछ बच्चे न्यू हो कि NIMCET क्या है, तो मैं आपको बता दूं बेटा, NIMCET एक एनआईटीज के लिए, एनआईटीज के थ्रू MCA करने के लिए एक नेशनल एग्जाम है। इस एग्जाम में अगर आप आ, कह सकते हो अच्छा स्कोर करते हो तो आपको NIT जैसे top colleges, National Institute of Technology से MCA करने को मिलता है, राइट। मेरा नाम Kartik sir है, मैं, मेरा जो इंस्टीट्यूट है वो ACME ACADEMY, मैं यहाँ का founder director and professor in mathematics हूँ। एज वेल एज मेरा क्वालिफिकेशन में भी मैं MCA किया हूँ NIT RAIPUR से, एमएससी मैथमेटिक्स भी हूँ।
तो बच्चों आज इस पे बहुत डिटेल में बात इसलिए भी करेंगे हम कि आखिर क्या हमारे सिक्स मंथ की स्ट्रेटजी होनी चाहिए, एक एक पॉइंट पे बात करेंगे। अगर कोई बच्चा न्यू है, अभी पहली बार उन्हें NIMCET के बारे में पता चल रहा है, तो बच्चों आप समझ लो NIMCET एग्जाम का जो फॉर्म निकलेगा वो निकलेगा आपके, अ, मार्च में लाइव होगा, फरवरी के 15 फरवरी के बाद आता है, मार्च में आ जाता है, कभी-कभी डिले हुआ तो अप्रैल जाएगा, राइट। और एग्जाम जो होता है वो मई में होगा या जून में होगा। तो यस, ये बहुत राइट टाइम है, अभी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं और डेफिनेटली आप अचीव भी कर सकते हैं अपने टारगेट को। तो आज यहाँ पे बिल्कुल डिटेल में एक एक चीज पे हम बात करेंगे। दूसरी बात बच्चों, शायद इनको सबने जाना होगा, राइट, सब जानते होंगे, अगर कुछ नहीं जानता तो मैं बता दूं, ये दशरथ मांझी है, राइट। इन्होंने वो काम किया था जो पहले कभी ना तो किसी ने किया था, ना तो कोई करने की सोच सकता है, और इवन अभी भी कोई करने की नहीं सोच सकता। इन्होंने वो काम किया था। यस, इन्होंने एक बहुत बड़ा पहाड़ खोद दिया था। ये सुबह जागते थे, पहाड़ खोदते थे, रात को सोते थे, सुबह जागते थे, पहाड़ खोदते थे, रात को सोते थे। इनका कोई और काम नहीं था। इन्होंने 10-12 साल लगाए और एक बड़ा सा पहाड़ खोद दिया। तुम सोचो, मतलब लोग इन्हें पागल कहने लगे थे कि भाई ये पागल हैं, और इन पर तो एक मूवी भी बन चुकी है, राइट। आप देख सकते हो एक मूवी भी है जो दशरथ मांझी पे की पूरी रियल स्टोरी पे बनाई गई है। तो बच्चों, जब ये उस चीज को कर दिए जो ना तो कोई सोच सकता है ना कभी कोई सोचेगा, राइट। तो आपको तो वो काम करना है जो बहुत लोग हर साल करते हैं, राइट। तो पहले तो अपने दिमाग से क्लियर करिए कि आप बिल्कुल NIMCET क्लियर करने जा रहे हैं। अब मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट बच्चों बताता हूं, पूरा डिटेल देता हूं NIMCET एग्जाम के बारे में, साथ ही साथ सिलेबस के बारे में, क्या स्ट्रेटजी आपको अपनानी चाहिए, कैसे एक टॉप रैंक आपको अचीव होगी। बात करते हैं लास्ट सिक्स मंथ की स्ट्रेटजी, लास्ट सिक्स मंथ का स्टडी प्लान क्या होना चाहिए आपका। तो देखिए बेटा, ये NIMCET का सिलेबस है, मतलब ये कह सकते हो पैटर्न ऑफ एग्जाम है। NIMCET में मैथमेटिक्स के 50 क्वेश्चंस आते हैं, each question is of 12 marks, that means 600 marks. Logical reasoning के 40 क्वेश्चंस आते हैं, each of 6 marks, that means 240 marks. Computer के 10 क्वेश्चंस, 8 मार्क्स 80 मार्क्स, और इंग्लिश के 20 क्वेश्चंस, 4 मार्क्स 80 मार्क्स। मैथमेटिक्स हमारा 95% IIT JEE mains का सिलेबस होता है, 5% में कुछ ग्रेजुएशन के, के टॉपिक पूछ लिए जाते हैं, तो 600 मार्क्स का हमारा मैथमेटिक्स है। लॉजिकल रीजनिंग तो हम लोग ये कह सकते हो कि आपका बैंक एसएससी में जो एग्जाम पूछा जाता है, बैंक में एसएससी एग्जाम में, वही लॉजिकल रीजनिंग है। कंप्यूटर बहुत बेसिक है, ये मान लो आप गेट लेवल के क्वेश्चंस तो हो जाते हैं, बट बहुत ही लिमिटेड टॉपिक्स हैं, और इंग्लिश वही जो हमारी बैंक वगैरह में पूछी जाती है। अच्छा, मतलब ये हमारे पास 120 क्वेश्चंस आते हैं, 50, 40, 90, 10, 100, 120, 120 मिनट्स होते हैं और 1000 मार्क्स का पेपर होता है। एग्जाम में जनरली कभी-कभी किसी की वेबसाइट पे आप देखोगे तो 480 लिखा होता है, बट उसमें एक्चुअली वेटेज होता है। जैसे 4 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, अब उसमें वेटेज थ्री, थ्री टाइम्स दे दिया जाता है मैथ्स को, तो मैथ्स का एक क्वेश्चन 4 की जगह 12 का हो जाता है, राइट। तो इस तरीके से मैथ्स आप समझ रहे हो बेटा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब इंपॉर्टेंट तो बेटा कंप्यूटर और इंग्लिश भी है, क्योंकि कंपटीशन अब ऐसा हो गया है NIMCET एग्जाम में कि 100-150 नंबर के अंदर पूरी सीट फिल होके खत्म होना शुरू हो जाती है, मतलब फिल होना स्टार्ट होती है और खत्म भी हो जाती है। 100-150 नंबर, इससे ज्यादा अब ज्यादा बड़ा कंपटीशन रहा नहीं है जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। तो आपको अब एक एक मार्क्स, एक एक सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होते हैं और आप उनको कैसे स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिकली हैंडल करेंगे, right. Now take in the first module of mathematics. ये हमने पूरे मैथ्स के सिलेबस को अपने अकॉर्डिंग ACME ACADEMY ने, uh, जो हम बच्चों को करवाते हैं हम वही आपको बता रहे हैं, ठीक है। हम लोगों ने बिल्कुल पैटर्न से बनाया ताकि आपकी प्रिपरेशन एकदम स्मूथ जाए, ठीक है। आप ये परेशान ना हो कि मुझे ये छोड़ना चाहिए या मुझे पहले क्या करना चाहिए, बहुत बच्चों को इसमें डाउट रहता है। तो हमारा बिल्कुल पैटर्न वाइज हमने जो यहाँ पे, अ, कह सकते हो स्ट्रेटजी बना रखी है बच्चों के लिए, मैं आपको वही बता रहा हूँ। सबसे पहले होता है फंडामेंटल ऑफ मैथमेटिक्स। यार ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इससे डायरेक्ट 3-4 क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाते हैं। यस, डायरेक्ट हिट होते हैं 3-4 question particular fundamental of mathematics से। ये सबसे पहला टॉपिक है। कहा जाता है ना, जब आप कोई युद्ध करने जा रहे हो, वॉर लड़ने जा रहे हो, तो उसके लिए आपको पहले से रेडी होना चाहिए। तो मैथमेटिक्स की वॉर के लिए ये, अ, log inequality, modulus function, graph, domain, range, right, आप समझ रहे हो मेरी बात को। तो ये जो टॉपिक्स हैं वो छोटे-छोटे टॉपिक्स ही हैं, ट्रिग्नोमेट्री बेसिक्स, ये सब आपको पता होनी चाहिए। इसी को फंडामेंटल ऑफ मैथमेटिक्स बोलते हैं। और मैं आप लोगों को बता देता हूं बच्चों, एडवांस में आपको बता देता हूं, ACME ACADEMY पूरा फंडामेंटल ऑफ मैथमेटिक्स की सीरीज को फ्री करने जा रहा है यूट्यूब चैनल पे। Yes, ACME ACADEMY fundamental of mathematics की पूरी सीरीज जो हमारी 15 टू 20 वीडियोस की है, वो one by one, one by one आपके लिए आना शुरू हो जाएगी। और आप उनको देखोगे तो आपको अगर मैथ से डर लगता है, कोई बायो कॉमर्स वाला बच्चा है, मैथ्स वाला बच्चा नहीं है, तो उसे भी मैथ्स से प्यार हो जाएगा और डर तो खत्म ही हो जाएगा। और ये भी गारंटी है कि 4-5 क्वेश्चन तो डायरेक्ट वहीं से हिट होते हैं हमारे एग्जाम में। दूसरे नंबर पर रखा है set relation function, permutation combination, statistic probability. यार ये पहला मॉड्यूल है और इस पहले मॉड्यूल को अगर आप कर लेते हैं तो एग्जाम में आपको 10 से 12 क्वेश्चंस एज इट इज मिलते हैं। मतलब 10 से 12 क्वेश्चंस मैथमेटिक्स के आउट ऑफ 50 आपको इन्हीं, अ, Module 1 के जो 4-5 टॉपिक है मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको Module 1 करना है और इस Module 1 को आप इजीली 1 मंथ में करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको 1 मंथ दीजिए, आराम से एक महीने में करिए, अपने अकॉर्डिंग टाइम बनाइए, 8-10 दिन में फंडामेंटल मैथमेटिक्स करिए, सेट रिलेशन फंक्शन को भी आप आराम से, अ, 5 6 7 8 दिन दीजिए, परमुटेशन कॉम्बिनेशन को आप 10 दिन दीजिए, प्रोबेबिलिटी को भी आप 7 8 10 दिन दीजिए, 3 4 5 दिन आप स्टेटिस्टिक्स को दीजिए, एक महीना लीजिए और Module 1 को बहुत अच्छे से करिए। पर डे आपको इसके लिए जो पढ़ना पड़ेगा वो 3 से 4 घंटे की आपको, अ, कंसेप्ट क्लास करनी होगी, ठीक है, और 1 से 2 घंटे आपको प्रैक्टिस एंड टेस्ट में देना होगा। मतलब अगर आप पर डे पाँच से छह घंटे, सात घंटे अगर आप देते हैं तो आप डेफिनेटली एक महीने में इसमें बहुत अच्छा अपना कर लेंगे, राइट। ये हमारा पहला हो गया। Module 2 में हमने आपको सिर्फ ट्रिग्नोमेट्री वेक्टर रखा है। ये ट्रिग्नोमेट्री इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैलकुलस पूरा ट्रिग्नोमेट्री पे बेस्ड होता है, तो आप इन दोनों को करिए, इससे भी 10 से 12 क्वेश्चन ही आते हैं दोनों से, और आप इसको भी आराम से वन मंथ दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, है ना। इस वन मंथ में आप इजीली इन दोनों टॉपिक्स को कवर करिए। अगर ये थोड़ा जल्दी हो जाए तो पीछे वाले टॉपिक्स को थोड़ा और कर सकते हो, आराम से एक महीना दीजिए। टाइमिंग उतना ही देना है, पाँच छः सात घंटे पढ़ना है, जिसमें तीन चार घंटे आप वीडियोस देखेंगे या क्लासेस करेंगे या कंसेप्ट अपनी कवर करेंगे, और एक दो तीन घंटे आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है, टेस्ट देने चाहिए। Module 3 पे आते हैं, ये पूरा कैलकुलस वाला पार्ट है, differentiation, limit, quantity, differentiability, application of derivatives, ठीक है, indefinite, definite integration, area bounded, differential equation. आप चाहे तो डिफरेंशियल इक्वेशन छोड़ सकते हैं, NIMCET में बहुत ज्यादा वेटेज नहीं है, मतलब अगर मैं देखूं तो एक आध बार पूछा गया है, एक आध क्वेश्चन, ठीक है, बाकी का आप कवर कर लें, एरिया जरूर कर लें क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ से आता है, ठीक है। एओडी में आप चाहे तो तीन चार टॉपिक ही करें, ज्यादा मत करें, रेट ऑफ चेंज कर लें आप, ठीक है, रेट ऑफ चेंज कर लेना आप, टेंजेंट नॉर्मल कर लो, मैक्सिमम मिनिमम कर लो, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कर लो, ठीक है। तो इस तरीके से 12 से 15 क्वेश्चन है, और आप इसको भी एक मंथ देंगे ना तो ये सफिशिएंट रहेगा, more than sufficient. <coughs> वन मंथ में मोर देन सफिशिएंट, मतलब <clears throat> दिसंबर जनवरी फरवरी में आपने Module 3 तक कर लिया यार। यहाँ पे भी 12 से 15 क्वेश्चन, अगर मैं टोटल मिला दूं ना तो 35 क्वेश्चन तक आप पहुंच चुके हैं, 35 से 40 क्वेश्चन की तरफ आप बढ़ रहे हैं। ये मान लीजिए यहां तक 35 से 40 क्वेश्चन आपके इजीली हो जाएंगे अगर आप इस पैटर्न पे पढ़ेंगे। और ये पैटर्न वो बनाया है मैंने एकदम, मतलब ये मान लो जो जेई के बच्चे फॉलो करते हैं, ठीक है, जो ड्रॉपर्स बच्चे होते हैं जेई के, उसको फॉलो करते हैं, ठीक है बेटा। यही सेम पैटर्न पे मैं रेजोनेंस में बच्चों को पढ़ाता था, ये मान लीजिए आप सेम पैटर्न को फॉलो करता था रेजोनेंस में, और इसी पैटर्न पे ही ड्रॉपर बच्चों को पढ़ाते थे, ठीक है। तो आप इसी पैटर्न को अपनाइए, डेफिनेटली बहुत हेल्प करता है। Module 4 में ये टॉपिक्स रखे हैं हमने, sequence series, matrix determinant, relation function. Actually मैंने Module 1 में ही रख दिया, तो आप यहां से हटा सकते हो इसको, राइट, ठीक है। Sequence series, matrix determinant, quadratic equation, complex number and binomial theorem जो बचे हुए हैं, तो 10 से 12 क्वेश्चन हमारे यहाँ पे भी आते हैं। इसको भी आप आराम से एक मंथ दे सकते हो, और बेटा 15 डेज आप करीब दे सकते हो इसको, मतलब आप साढ़े चार महीने में इजीली कवर कर लोगे पूरा मैथमेटिक्स। पूरा मैथमेटिक्स आप चार साढ़े चार महीने में कवर कर लोगे। और यहां से चार से पांच छह क्वेश्चन आते हैं, point, straight line, PSL, conic section में पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला। इसके बाद आप Module 5 पढ़िए। ये बिल्कुल प्रॉपर आपको तरीका बताया मैंने कि कैसे पढ़ना है मैथमेटिक्स को। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की, ठीक है। मैथमेटिक्स क्लियर हो गया होगा बच्चों आपको कि किस सीक्वेंस में पढ़ना है, बिल्कुल यही सीक्वेंस बना लीजिए, नोट कर लीजिए, अपनी नोटबुक उठाइए, बड़े से हाँ, कह सकते हो एक पेपर शीट लीजिए, उसमें बिल्कुल सीक्वेंस से लिख लीजिए, डेट डाल दीजिए कि इस डेट पे मुझे खत्म करना है। आपको मोटिवेशन भी मिलेगा और आपको कह सकते हो आपका सिलेबस भी कवर होगा।
अब बात करते हैं Module 1 की, राइट। रीजनिंग में Module 1, रीजनिंग को मैंने 3 मॉड्यूल में ब्रेक किया है। Module 1 बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि आधा पेपर इसी से आता है। 15 से 20 क्वेश्चन Module 1 से ही आते हैं, जिसमें हमने रखा है series, clock, calendar, direction distance, coding decoding, स्लॉक्स और ब्लड रिलेशन, ठीक है। इनको मैंने रखा है। इसमें साथ एक, एक टॉपिक और लिख लेना, assertion reasoning, right, assertion reasoning, ठीक है, और एक एनालॉजी, ठीक है, एनालॉजी। तो ये, ये टॉपिक्स रख लीजिए आप, यहाँ से 15 से 20 क्वेश्चन आते हैं बेटा। सबसे पहले तो ये करिए, आधा रीजनिंग तो यही है। और मैं आपको सजेस्ट ये करूँगा कि मैथ्स के साथ साथ अगर आप इसको 1 आवर डेली देते जाए, सिर्फ 1 आवर, उसी में आप जो भी वीडियोस या जिसको फॉलो कर रहे हैं उसका काम करिए, सिर्फ वही करिए, कुछ भी मत करिए। 1 घंटे भी अगर आप देते हैं तो NIMCET में जैसे आपने भाई पढ़ना शुरू किया Module 1, आप इसको भी पढ़ना शुरू कर दो यार, ये मतलब 15-20 दिन 25 दिन में हो जाएगा, क्योंकि एक दिन एक डेढ़ दो घंटे में आप एक कवर, एक कंसेप्ट को कवर कर सकते हो। एक डेढ़ घंटे पढ़ा, ये पढ़ लिया, एक डेढ़ घंटे अगले दिन पढ़ा, तो ये पूरे को मतलब करने में 10 दिन लगते हैं अगर एक एक घंटे ढंग से पढ़ लो, ठीक है। बट अगर आप, अ, बाद में करना चाहते हो तो पहले मैथ्स कर लो, बाद में रीजनिंग कर लो, यार आपके ऊपर कंफर्टेबिलिटी है, डिपेंड करती है, ठीक है। बट ये बहुत अच्छा है, ये मान लीजिए। और बचा हुआ 15 से 20 क्वेश्चन में 10-15 क्वेश्चन हमारे यहाँ से आते हैं। मैंने एक पार्ट और रखा है, ठीक है, Module 3 तक रखा है। इसमें आप टाइम एंड वर्क, इसमें कुछ एप्टीट्यूड के क्वेश्चन भी टॉपिक रखे हैं जो बहुत ही, अ, इजी होते हैं और ये रीजनिंग में ही काउंट होते हैं, ये मान लीजिए आप, है ना, प्रॉपर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में नहीं माने जाते हैं। Time and work, pipe and system, problem on edges, ये और टाइम स्पीड डिस्टेंस, ये 4 टॉपिक को आप कर लीजिए, है ना। ये 4 टॉपिक क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के हैं, यहाँ से हर साल एक एक दो दो क्वेश्चन मिल जाते हैं। और यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीजें रखी गई है, पजल और सिटिंग अरेंजमेंट। बच्चों अगर आपने इसको कर लिया ना तो मैं गारंटी देता हूं आपको, गारंटी इस बात की रिटर्न है बेटा हमारी कि डेफिनेटली 10 से 15 क्वेश्चन आपको यहाँ पे भी मिलेंगे। और अगर ये मिल गए तो आप ये मान के चले कि पिछले 15 से 20 और यहाँ से 10 से 15, 35 तक पहुँच जाओगे आप, आराम से 35 टच कर रहे होगे, ठीक है। और उसके बाद इसको भी आप साथ में करें मैथमेटिक्स के, ये मेरा सजेशन है, ठीक है। डेली 1 घंटे, सिर्फ 1 घंटे दो, एक टॉपिक को देखो। Time and work pipe and system का तो मैंने एक बहुत बड़ा, अ, कह सकते हो क्लास लेके डाला है, बाकी टॉपिक्स पे भी मैं बड़े-बड़े वन शॉट बना दूँगा तो वो आपको बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है बेटा। Module 3, ठीक है, Module 3 में अगर हम लोग बात करें तो इसमें हमने कुछ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को ज्यादा ही रखा है, जिसमें हमारे पास एजम्पशन रीजनिंग को तो बेटा मैंने वहाँ पे रख दिया, कहाँ रख दिया, एजम्पशन रीजनिंग को मैंने उधर भेज दिया, आपका फर्स्ट मॉड्यूल में भेज दिया, ठीक है। तो यहाँ पे profit loss, simple interest, compound interest, figure counting, कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन भी आ जाते हैं जिनका कोई ठिया ठिकाना नहीं होता यार, है ना, वो, वो रीजनिंग के टॉपिक माने जाते हैं। और डाई क्यूब एंड डाइस, ठीक है। तो यहाँ से भी हम ये मान सकते हैं कि 5 6 7 8 क्वेश्चन आते हैं, बट बहुत ही रेयर है कि 10 तक जाए कभी, यहाँ से 10 भी नहीं आता है, 5 6 4, कभी भी 5 भी नहीं आते, उधर वोल्टेज बढ़ जाता है। तो आप इजीली इन तीनों को कवर करके रीजनिंग कवर कर सकते हैं। और मेरा सजेशन यही रहेगा कि जैसे Module 1 चल रहा है आप Module 1 को ले लो, Module 2 चलेगा इसका भी Module 2 उठा लो, बस एक डेढ़ घंटे आप इसको देते जाओ।
तो मैथमेटिक्स से पहले खत्म हो जाएगा। साथ ही साथ बच्चों ये कि इसमें हमने दो मॉड्यूल में कवर कर दिया है किसको, कंप्यूटर को। तो अगर तीन मॉड्यूल इसके लिए और दो मॉड्यूल कंप्यूटर के लिए, तो जितने में मैथ्स खत्म होगा पाँचों मॉड्यूल, आपके रीजनिंग और कंप्यूटर भी खत्म हो जाएँगे पाँचों मॉड्यूल। तो कंप्यूटर के पहले मॉड्यूल में मैंने रखा है नंबर सिस्टम के बारे में, ऑपरेशन नंबर सिस्टम की कैसे सेम बेस पे आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, स्पेशल कोड, ठीक है, ग्रे कोड, कॉम्प्लीमेंट्स, ठीक है, ऑपरेशन ऑन कॉम्प्लीमेंट्स। यार एक चीज और मैं आपको बता दूँ, अगर आप कंप्यूटर से डर रहे हो यार, तो आप 80 आउट ऑफ 80 हमारी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है ACME ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे, 10 वीडियो वहाँ पे पड़े हुए हैं, दसों वीडियो देख लीजिए, आपका डर खत्म हो जाएगा कंप्यूटर को लेके। पूरा सिलेबस ए टू जेड पढ़ाया है आपको, वो दसों वीडियो देखने, दैट्स इट. वो 10 वीडियो देखते ही कंप्यूटर आपका 100% प्रिपेयर हो जाएगा, कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं बचने वाला। 10 में से आप मिनिमम 9 क्वेश्चन तो सही करके आएँगे, और आपने थोड़ा नॉलेज और रख लिया तो 10 के 10 सही करके आओगे। तो आप वो प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिए। डेफिनेटली बेटा आपको कंप्यूटर का ये मान लीजिए, ये जो Module 1 और Module 2 में हमने बूलियन अलजेब्रा और ये जो बाकी चीजें रखी हैं, ये दो मॉड्यूल में ही, मात्र दो मॉड्यूल में ही आपका पूरा कंप्यूटर हो जाएगा। और वो 10 वीडियो देख के आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, कंप्यूटर हमारा कंप्लीट है, ठीक है। ACME ACADEMY कोशिश कर रहा है धीमे धीमे हम आपको सारी प्लेलिस्ट दे दें, ठीक है, ताकि अगर कोई बच्चा सेल्फ स्टडी कर रहा है तो उसे डर हो ही ना किसी भी चीज का, ठीक है। तो ये हमारे कंप्यूटर तो पूरा सिलेबस पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो। यार ये इंग्लिश है, अगर किसी बच्चे का सीबीएसई बोर्ड है या आईसीएसई बोर्ड है उसको तो पढ़ने की नीड नहीं है इंग्लिश, मैं आपको बोलूँगा सीधे NIMCET के पेपर सॉल्व कर लो। बट अगर कोई स्टेट बोर्ड से है और उसको लग रहा है कि उसकी इंग्लिश वीक है इन केस, तो आप इंग्लिश को छोड़ भी सकते हो, क्योंकि यार देखो मैंडेटरी नहीं है, 920 का पेपर पहले बना लो, ठीक है, 80 नंबर फोकस बाद में कर लेना। बट फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो ये कुछ टॉपिक्स हैं, आप इन टॉपिक्स पे देख सकते हो, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आपको इनका कंटेंट मिल जाएगा और इन कंटेंट, कंटेंट पे काम कर सकते हो। साथ ही साथ आप NIMCET के पेपर्स को रीजनिंग जो सॉरी इंग्लिश जो आया है उस पर काम कर सकते हो, उसके थ्रू आप ये मान लीजिए पूरा ईजिली कवर कर लोगे इंग्लिश। तो यार ये बात हो गई कि हमें कैसे करना है, ठीक है, क्या करना है, किस ऑर्डर में पढ़ना है, मैंने आपको बिल्कुल बता दिया। इसी ऑर्डर को फॉलो करिए आप, इसके अलावा कहीं भी मत भटकिए, इस बात को मैं बोलूँगा, ठीक है, इसी ऑर्डर को फॉलो करिए। अब बात करते हैं यार कि आपने पढ़ तो लिया, बट उस पढ़ाई में एक निखार कब आएगा, है ना, उस पढ़ाई में एक कॉन्फिडेंस कब आएगा, उस पढ़ाई में एक कह सकते हो सेल्फ मोटिवेशन, सेल्फ सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगा कि हाँ यार मैंने पढ़ लिया और मुझे आता भी है और मेरा एग्जाम क्वालिफाई होने जा रहा है। इसके लिए मैं आपको बोलूं बच्चों, इस सिग्मा रूल को आप पढ़ लीजिए भाई, ये सिग्मा रूल है यार, मतलब लाइफ का NIMCET क्रैक करने का, यार किसी भी कंपटीशन एग्जाम को अगर क्रैक करना है तो ये सिग्मा रूल है जो मैंने खुद बनाया है, सीपीटी। यस, ये किसी एग्जाम का नाम ही लगता है, तो एक एग्जाम का नाम ही समझ लो, क्योंकि आपको एग्जाम में ही टॉप रैंक लेके आनी है। और अगर आपको बचे हुए 6 मंथ में टॉप रैंक चाहिए तो इस सीपीटी को फॉलो कर लो बच्चों। सीपीटी क्या है मैं आपको बता देता हूं, C for concept, P for practice, T for test. Yes, आपकी अगर सक्सेस 100% है तो आपकी सक्सेस का जो 100% है उसमें बेटा 40% डिपेंड करता है आपकी कंसेप्ट पे, और 30% डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस पे और 30% डिपेंड करता है आपके टेस्ट पे। यस, 40% में आपकी कंसेप्ट है। सबसे पहले तो ये बहुत जरूरी है कि आप जो चैप्टर पढ़ रहे हो, मान लो मैं एक चैप्टर की बात की, मैंने अभी मॉड्यूल पढ़ाया, आपने सपोज परमुटेशन कॉम्बिनेशन एक चैप्टर उठाया, ठीक है, मैं एक एग्जांपल लेता हूं, या आपने एक वेक्टर चैप्टर उठाया। सबसे पहले आप उससे कितना कंसेप्चुअली आपके पास नॉलेज है, कितना डेप्थ नॉलेज है, क्योंकि जितना अच्छा आपका कंसेप्ट होगा, पकड़ होगी उस चैप्टर में, उतने ही आसानी से आप प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस मतलब किसी बुक को, किसी सीट को, किसी स्टडी मटेरियल को सॉल्व करेंगे, उसे बोलते हैं प्रैक्टिस। उतने ही अच्छे से कर पाओगे यार तुम, है ना। ऐसा नहीं है कि आपने कंसेप्ट को बुक से पढ़ लिया है ना, बुक में पढ़ रहे हो नल वेक्टर, यूनिट वेक्टर, यार वो कंसेप्ट आपकी क्या हुई मतलब यार, अगर ऐसे ही कर रहा होता तो इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस खुले हैं, इतने बच्चे जा रहे हैं वहां पे, है ना। मैं तो नाम नहीं लूंगा, आप तो जे डबल ई में जानते हैं कितने बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस खुले हुए हैं, ठीक है। वो इतनी बड़ी बड़ी फीस चार्ज कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इसीलिए क्योंकि वहां पे आपको इसको बिल्ड कर देते हैं, ऐसा बिल्ड करते हैं ना, ऐसा बिल्ड करते हैं कि अपने आप प्रैक्टिस होती है, अपने आप प्रैक्टिस होती है। वो खोलते हो ना तो 300 क्वेश्चन ऐसे खत्म होते हैं, हर एक सब तो पढ़ा हुआ है, क्योंकि कंसेप्ट स्ट्रांग है। कुछ बच्चों का डाउट होता है, जनरली मुझे कुछ बच्चे यूट्यूब पे मैसेज करते हैं कि सर प्रैक्टिस नहीं हो रही है, पढ़ तो सब लिया है, क्वेश्चंस बनाने जाते हैं तो क्वेश्चंस नहीं बनते। यार आपने पढ़ लिया है, आपको लग रहा है आपने पढ़ लिया है, पढ़ने से क्या होता है कि set is the well defined collection of objects, set is represented by two forms, representation, I think sorry, set builder form और रोस्टर फॉर्म, तीन तरीके के सेट होते हैं। इस तरीके से पढ़ने से क्या होता है, उसको अपने अंदर उतार लो, वो कहती है कंसेप्ट। और जब वो बिल्ड होगी ना आपकी, तब आप प्रैक्टिस करने में आपको मजा आएगा। आप देखोगे ना 300 क्वेश्चन में 4 5 10 क्वेश्चन फंस रहे हैं, वो मुझे भेज देना, बाकी तो तुम खुद ही कर लोगे, ठीक है। और जब प्रैक्टिस अच्छी होती है ना यार, तब टेस्ट में नंबर आते हैं। तब टेस्ट में जाते हो, 40 क्वेश्चन का 50 क्वेश्चन का टेस्ट है यार, उस टेस्ट को दिया तो पता चला 30 40 35 क्वेश्चन बना लिए तुमने, ठीक है। 50 क्वेश्चन के टेस्ट में 45 बना दिए, 50 क्वेश्चन के टेस्ट में 48 सही कर दिए, तब टेस्ट में खुमार आता है। बेटा तीनों ही इक्विवेलेंट है, अगर आप किसी भी चीज में मिस कर रहे हो, मिस मत करना। मैं आपको जितने भी चैप्टर बताए हर चैप्टर को उठाना, ऐसा नहीं कि हम टेस्ट सीरीज बाद में लेंगे, हम टेस्ट बाद में देंगे, पहले हम प्रिपरेशन कर लेना, ये सब बकवास है, ठीक है। जो भी ये ज्ञान दिया है वो गलत ज्ञान दिया है। सबसे पहला ज्ञान आपको मैं दे देता हूं, एक चैप्टर को उठाइए, कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग करिए। कंसेप्ट बुक से नहीं होता, मैं फिर बता देता हूं, ठीक है। बुक से कंसेप्ट बहुत जल्दी बिल्ड, यार ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि नहीं कर सकता, करने को तो बहुत सारे बच्चे कर लेते हैं, ठीक है, बट वो जो फील आता है ना कंसेप्ट का, वो बुक से आप नहीं ला पाते, ठीक है। तो मेरा सजेशन है कि किसी भी टीचर को आप पढ़ करिए, आप देखिए कि कहीं आपकी कंसेप्ट स्ट्रांग हो रही है कि नहीं हो रही है। कंसेप्चुअली जब आप स्ट्रांग होंगे तो प्रैक्टिस कर पाएंगे। प्रैक्टिस के लिए भी मैं आपको बताऊंगा, कंसेप्ट के लिए भी बताऊंगा और टेस्ट के लिए भी बताऊंगा। आप अभी इस वीडियो के साथ बने रहिए, आपको आगे मैं बताने वाला हूं कि कैसे इन तीनों पे भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया जा सकता है। यस बच्चों, यहां पे हम दे रहे हैं आखिर आप सीपीटी, कंसेप्ट प्रैक्टिस और टेस्ट को कैसे बेस्ट बना सकते हैं, कैसे अपना 100% परफॉर्मेंस उसमें दे सकते हैं। यस, So the first one is कि कैसे दे सकते हैं, तो कंसेप्ट पे चलते हैं यार, कंसेप्ट को कैसे कर सकते हैं समझो, है ना। तो कंसेप्ट के लिए सबसे पहले हम आपको बोलते हैं कि अगर आपका पहले प्लान है आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। मैं पहले उन बच्चों के लिए बात करता हूं जिन्होंने डिसाइड कर लिया है कि मुझे NIMCET के लिए कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं करनी है, ठीक है, मैं सेल्फ स्टडी कर रहा हूं और मैं सेल्फ स्टडी से ही NIMCET क्रैक करना चाहता हूं। बिल्कुल कर सकते हो, बहुत बच्चे करते हैं, ठीक है। तो आप बहुत सिंपल है बेटा, सबसे पहले कंसेप्ट के लिए कोई अच्छा टीचर पकड़िए। उस आप ACME ACADEMY के यूट्यूब चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, आप इसके लिए ACME ACADEMY के ऐप को भी फॉलो कर सकते हो। कुछ हम लोग यूट्यूब पे और ऐप पे कुछ लॉन्च भी करने वाले हैं, सरप्राइज है आप लोगों के लिए। और आप अदर किसी को फॉलो करना चाहते हैं, अदर कोई सोर्स, सोर्स ऑफ, uh, वीडियोस देखना चाहते हैं, वहां से आप कर लीजिए। आपके पास कोई कोचिंग का ऑप्शन है तो आप वहां कोचिंग जाके कर लीजिए। अगर आप, sorry I am sorry for that, coaching तो बाद में बात करूंगा, पहले मैं उनके लिए बात करूं जिन्होंने डिसाइड कर लिया कि मैं सेल्फ स्टडी करूंगा, राइट। तो सेल्फ स्टडी के लिए आप किसी को भी फॉलो करिए, बहुत इजीली आपके पास लॉट्स ऑफ डेटा मिल सकता है। आप थोड़ा हाथ पैर चलाओगे आपको वीडियोस भी मिल जाएंगे, ठीक है। बट किसी एक को पकड़ लेना, हाँ यार ये बहुत अच्छा कंसेप्ट पढ़ा रहा है, इसके पास नॉलेज है क्योंकि इसके पास क्वालिफिकेशन है। आप पहले डिसाइड करो, जब आपको समझ आ जाए कि हाँ ये बंदा सही है, फिर आप उसको प्रॉपर ब्लाइंडली फॉलो करो, आंख बंद करके, ठीक है। ऐसा नहीं कि हाँ, मुंह मार रहे हो कहीं और, मतलब पढ़ रहे हो चार वीडियो उससे देखे, फिर कोई तुम्हें आ गया ऐसे हाथ पैर हिलाते हुए, तुम उसके पास भी चले गए, यार ये बहुत हाथ पैर हिला रहा है इसको देखते नहीं भाई ऐसा नहीं करना यार, है ना। आपको ना डिसाइड करना है कि मुझे इसी से पूरी कंसेप्ट करनी है, ठीक है। तो प्रॉपर आप कंसेप्ट करो, अच्छे से फॉलो कर सकते हो कंसेप्ट के लिए किसी को भी, right. This is the first. But आप वीडियो से ही करिए, बुक से मत करिए, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप वीडियो से ही करिए, क्योंकि आज की डिजिटल दुनिया में वीडियोस भी इजीली अवेलेबल होते हैं, ठीक है। पहले नहीं होते थे तो लोग बुक से ही कर लेते थे, ठीक है, बट अब तो डिजिटल वर्ल्ड चल रहा है, तो आप इसको फॉलो करिए। इसके लिए आप ACME ACADEMY के चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अगर आप नए हैं तो अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कंसेप्ट के बाद। ये है हमारा, एक टाइपिंग मिस्टेक हुई है, सॉरी, वेट अ मिनट। ये है बच्चों हमारी प्रैक्टिस, राइट। भाई सीपीटी पे काम कर रहे हैं, कंसेप्ट पे काम हो गया, प्रैक्टिस पे काम करने वाले हैं हम लोग। किस पे काम करने वाले? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस के लिए कंफर्म है, पहले कंसेप्ट पता होनी चाहिए, एक चैप्टर का कंसेप्ट अच्छे से सीख लिया, अब एक बुक को पकड़ो। आर डी शर्मा ऑब्जेक्टिव बहुत अच्छी बुक है मार्केट में, फिंगर टिप्स एक बहुत अच्छी बुक मैं बताता हूँ, एमटीजी पब्लिकेशन का है, इतना बढ़िया बुक है NIMCET के लिए कि क्या ही बोला जाए। सेल्फ स्कॉलर तो भाई एकदम कह सकते हो बाप है इन सब बुक का, ठीक है। इतने क्वेश्चंस उसमें है कि आप थक जाओगे क्वेश्चन करते करते, प्रैक्टिस करते करते। So it is the most demandable book in, uh, for NIMCET specially, ठीक है। मोस्ट डिमांडेबल बुक है सेल्फ स्कॉलर, इसको भी ले सकते हो। आर डी शर्मा भी बहुत बढ़िया बुक्स है, बड़े बढ़िया से आपके कंसेप्ट भी क्लियर करेगा, प्रैक्टिस करते करते कुछ कंसेप्ट आपके रह भी गए वो भी यहाँ क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ <coughs> कुछ बच्चे अरिहंत का बुक लेते हैं जो तुम्हारा कंप्लीट MCA पैकेज होता है, आप उस पर भी काम कर सकते हो, उन्होंने भी ठीक ठाक क्वेश्चंस दिए हैं, उनके सॉल्यूशन में थोड़ा मिस्टेक है बट उसको भी तुम देख सकते हो।
इसी तरीके से बी एस सिजवाली जा सकते हो, आर एस अग्रवाल जा सकते हो रीजनिंग में, ठीक है। बी एस सिजवाली रीजनिंग के लिए ले सकते हो, B S Sijwali, R S Agarwal, ठीक है। ये अच्छी अच्छी बुक है यार, इन पे फोकस कर सकते हो तुम, और बिल्कुल बुक ही लीजिए, है ना। इवन तुम एक काम और कर सकते हो, स्टडी मटेरियल भी ले सकते हो किसी का, राइट। हमारा ACME ACADEMY का भी स्टडी मटेरियल है, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो, आप स्टडी मटेरियल भी परचेज कर सकते हो, बढ़िया रहता है। स्टडी मटेरियल में क्या होता है कि खुद हम लोग नेक्स्ट NIMCET को ध्यान में रखते हुए उसी लेवल के क्वेश्चंस डाल देते हैं उसमें, ठीक है, एग्जाम्पल्स, थ्योरी सब कुछ रहता है, तो आप स्टडी मटेरियल भी ले सकते हो, तो वो भी बहुत आसान हो जाएगा आपकी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं टेस्ट सीरीज पे। यस, टेस्ट के लिए आपको यार टेस्ट सीरीज लेनी पड़ेगी, मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपने टेस्ट सीरीज नहीं ली है तो मैं आपको कहूँ बिल्कुल आप टेस्ट सीरीज प्लान करिए। एक्मे प्रीमियम टेस्ट सीरीज आप लीजिए ACME ACADEMY का, यार मैं बोलूंगा ना बेस्ट टेस्ट सीरीज है हमारा, ठीक है, हर चीज में बेस्ट है। ये आप सीनियर से पता कर सकते हो या क्लासमेट जो भी ACME ACADEMY की टेस्ट सीरीज टेस्ट दे रहे हैं उनसे जरूर पता कर सकते हो, वो आपको बिल्कुल सही कह सकते हो एक्मे के टेस्ट सीरीज के बारे में बता देंगे, ठीक है। क्योंकि हमारे जो टेस्ट का लेवल होता है मतलब वो एक नंबर होता है, वो आपके कह सकते हो टेस्ट से ही कुछ बच्चे हमारी प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैं कुछ बच्चों को बोला हूं, हम इतने टेस्ट देते हैं आपको टेस्ट सीरीज में, इतने टेस्ट देते हैं कि अगर कोई बच्चा प्रैक्टिस के लिए डर रहा है कि कौन सी बुक करूं ना करूं, इसको आप छोड़ दो, मैं तो करूं उसको गोली मार दो। हमारे टेस्ट में ही जो रिकॉर्डेड टेस्ट है, भाई टेस्ट में हमारे दो तरीके के टेस्ट होते हैं, लाइव टेस्ट और रिकॉर्डेड टेस्ट। एक हमारा लाइव टेस्ट होता है और एक हमारा रिकॉर्डेड टेस्ट होता है। तो जो लाइव टेस्ट होते हैं ना बेटा, वहां पे तो आप परफॉर्म करो, बट जो रिकॉर्डेड टेस्ट पड़े हुए हैं उनको देख के आप प्रैक्टिस कर लो। मैं तो ये कहता हूं उनको बस ओपन करो, बंद कर दो, एक सेकंड में सॉल्यूशन भी आ गया आपके पास, टेस्ट पूरा ओपन होकर आ गया, प्रैक्टिस कर लो। क्योंकि जो बुक में तुम लगाओगे ना 300 क्वेश्चन, उसमें 50 क्वेश्चन बहुत अच्छे होंगे, वही 50 क्वेश्चन इसमें मिल जाएंगे, ठीक है यार। तो पूरी मेहनत जो इधर करोगे ना 4-5 घंटे की, वहां वो एक घंटे में काम आ जाएगी। तो आप टेस्ट सीरीज जरूर ले लो, टेस्ट सीरीज आपकी प्रैक्टिस को अच्छा कर देती है। साथ ही साथ यहाँ पे हम आपको टेस्ट सीरीज में एनालिसिस भी कराते हैं, तो जब हम क्लासेस में क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं तो वहां पे आपको कंसेप्ट में भी हेल्प मिल जाएगी। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो आप टेस्ट सीरीज को प्लान कर सकते हो। यहाँ पे हम आपको स्टडी मटेरियल भी दे रहे हैं। मजे की बात यह है कि अगर आपको लगता है कि टेस्ट रिकॉर्डेड टेस्ट से प्रैक्टिस करनी ठीक है, नहीं तो हम डेली होमवर्क रहता है हमारा, ठीक है, डेली डीपीए रहता है, डेली प्रैक्टिस असाइनमेंट, डेली पंद्रह पंद्रह कुछ बीस बीस क्वेश्चन के असाइनमेंट मिलते हैं, वो भी डिस्कस होते हैं, ठीक है, उनके आंसर्स रहते हैं, वो भी आप देख सकते हो। हर टेस्ट का वीडियो सॉल्यूशन भी होता है और साथ ही साथ आपकी नीड के अकॉर्डिंग हम आपको वीडियो भी दे देते हैं। अगर आपने मुझे मैसेज किया कि सर हाँ एक्चुअली सबका पढ़ लिया अच्छे से, कोनिक सेक्शन में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है सर, कोनिक सेक्शन का वीडियो दे देते तो बहुत अच्छा रहता, तो हम अपने टेस्ट सीरीज के बच्चों को वो वीडियो अवेलेबल करा देते हैं, ठीक है, और वो वीडियो आप देख के अपना कंसेप्ट क्लियर कर सकते हो। आप बोलोगे सर मुझे ना एलसीडी दे दो सर, लिमिट क्वांटिटी डिफरेंशिएबिलिटी करना चाह रहे हैं, तो हम आपको एलसीडी दे देते हैं और आप एलसीडी पे अपना अच्छा काम कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं बच्चों टेस्ट सीरीज के बारे में थोड़ा और डिटेल से। अगर मैं बात करना चाहूं टेस्ट सीरीज के बारे में थोड़ा और डिटेल से बात कर लेता हूं। तो देखिए बेटा, एक्मे की टेस्ट सीरीज में एक्मे प्रीमियम टेस्ट सीरीज का नाम है और इंडिया की सबसे सस्ती टेस्ट सीरीज है, ठीक है। टेस्ट सीरीज मैंने देखा है, मैं एक्चुअली एक दो दिन देख रहा था तो बहुत कॉस्टली टेस्ट सीरीज भी मिलती है, ठीक है। तो आप, मैं बोलूंगा इस बात की गारंटी देता हूं कि सबसे सस्ती, सबसे सही और सबसे बेहतरीन क्वेश्चंस का कलेक्शन वाली टेस्ट सीरीज है ये ACME premium test series, yes, और सबसे सस्ती, यस। इसकी कॉस्ट थर्टी सिक्स हंड्रेड है। कितना कॉस्ट है? थर्टी सिक्स हंड्रेड है। और अगर आप ये वीडियो देख के आते हो तो आप एक डिमांड कर सकते हो, आपको कोई कूपन कोड भी दे देंगे, तो हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड जितना हो सकता है वो पॉसिबल है। हमारी टीम से बात कर लेना और डिस्काउंट कर देंगे। मतलब थ्री थाउजेंड की रेंज में आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है और इस टेस्ट सीरीज में मिल बहुत कुछ रहा है। क्या क्या मिल रहा है देखते हैं। रिकॉर्डेड टेस्ट सिक्स हंड्रेड प्लस मिलेंगे, जो आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब आपका माने आज वैक्टर का, चलो हमें तैयारी करनी है तो वैक्टर की प्रैक्टिस करनी है, आप किसी बुक को मत लगाओ, आप रिकॉर्डेड टेस्ट में जाओ, दो तीन चार पाँच छह दस जितने भी टेस्ट पड़े होंगे उनको जाके अटेम्प्ट करो। दस दस अटेम्प्ट देता हूं, आपने पहला अटेम्प्ट किया, जल्दी से बंद कर दो और उसके बाद उसकी बढ़िया एनालिसिस कर लो, आपकी रिकॉर्डेड टेस्ट हो गए। आपका मैंने आज पूरा मॉक टेस्ट देना चाहता हूं, आप रिकॉर्डेड टेस्ट में जाओ, बहुत सारे मॉक टेस्ट पड़े, हंड्रेड प्लस मॉक टेस्ट पड़े हुए हैं, वन फिफ्टी प्लस मॉक टेस्ट, आप मॉक टेस्ट दे दो। तो सबसे पहला feature recorded test, test series का सबसे पहला फीचर रिकॉर्डेड टेस्ट। दूसरा फीचर है वीडियो ऑन योर डिमांड्स, मतलब आपकी जो नीड है उसके लिए हम आपको वीडियोस दे देंगे। ये हम पिछले दो सालों से कर रहे हैं, ठीक है। मतलब पिछले दो साल से ये पार्ट हमारा टेस्ट सीरीज में ऐड था, बट कभी इसको हाईलाइट नहीं किया हम लोग, ठीक है। बट बच्चे जैसे ही टेस्ट सीरीज में जुड़ गए यार, बोलते हैं सर मुझे एक वो वीडियो दे दीजिए, तो मैं दे देता हूँ, ठीक है यार। उसको लिंक भेज दिया कुछ दिन के लिए, ठीक है, या उसके आ, कह सकते हो ऐप में उसको असाइन कर दिया, तो अपना वीडियो देख लेता है, अपना बढ़िया अपनी कंसेप्ट कर लेता है। वापस से जैसे वो बोलता है मुझे कि सर मेरा कंप्लीट हो गया, तो उसको रिमूव कर देते हैं। तो वीडियो आपकी नीड के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट है डेली लाइव टेस्ट। यस, यहां पर डेली लाइव टेस्ट होता है सैटरडे छोड़ के। यस, आगे जाके तो सैटरडे को भी शुरू कर देता हूं। मतलब ये पहले दिन से ही, जैसे आप एक्मे ज्वाइन करोगे ना, हम डेली लाइव टेस्ट ही लेते हैं। इतने टेस्ट लेते हैं कि हमारे बच्चे भी कहते हैं सर बहुत सारे टेस्ट हो गए, ठीक है। हमारा इसके पीछे मोटिव रहता है यार, अगर मान लो मैं महीने में तीस टेस्ट ले रहा हूँ, आपके पैंतीस टेस्ट ले रहा हूँ, अगर आपने पंद्रह बीस में मन, पंद्रह बीस टेस्ट भी मन से दे दिए, दस टेस्ट भी मन से दे दिए, तो भी बहुत अच्छा है हमारे लिए तो, ठीक है, और आपके लिए भी एज वेल एज। तो लाइव टेस्ट डेली होता है हमारे यहाँ और उनका लाइव डिस्कशन भी होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रख लीजिए। लाइव डिस्कशन भी होता है, आपको सिखाया जाता है कि आपको इस क्वेश्चन को कैसे नहीं बनाना चाहिए था और कैसे बनाना चाहिए था। अगर आपने ऐसे बनाया तो आपका टाइम लगेगा छह मिनट, अगर आप ऐसे बनाओगे तो आपका टाइम लगेगा एक मिनट। तो यार ये लाइव टेस्ट का भी आप काम कर लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है हमारे टेस्ट सीरीज का। तो एक्मे टेस्ट सीरीज को आप तुरंत ले लीजिए, ये मैं आपको बोलूंगा। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, आपका प्लान है NIMCET में एक अच्छी रैंक स्कोर करना, आपका प्लान है एक बड़े से NIT में जाके पढ़ना, आपका प्लान है cuet क्रैक करना, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज ऐसा नहीं कि मैं cuet के लिए फिर बाद में आपसे फिर से पैसा लूंगा, नहीं यार, cuet के लिए भी ये टेस्ट सीरीज रहेगी, डीयू के लिए भी ये टेस्ट सीरीज रहेगी, महाराष्ट्र MCA के लिए भी ये टेस्ट सीरीज रहेगी। ये टेस्ट सीरीज हर जगह के लिए आपके काम आएगी। तो इस टेस्ट सीरीज को आप ले लीजिए, आपके बहुत बेनिफिट में आने वाली है। साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट यार, ठीक है, आप इस टेस्ट सीरीज के साथ आपको मिलेगा एक्मे का प्रीमियम स्टडी मटेरियल। यस, जो हम ऑफलाइन ऑनलाइन वाले बच्चों को देते हैं वो स्टडी मटेरियल हम टेस्ट सीरीज के बच्चों को भी देते हैं यार, है ना। आप पढ़िए, आपके पास हालाँकि हम लोग इसमें हार्ड कॉपी नहीं बेचते हैं, सॉफ्ट कॉपी देते हैं। हार्ड कॉपी के लिए आपको पे करना पड़ता है एक्स्ट्रा, बट सॉफ्ट कॉपी रहती है, नॉट डाउनलोडेबल नहीं होती है, डाउनलोड नहीं कर सकते आप, बट ऐप के अंदर रहती है, बढ़िया पढ़िए उसको, ठीक है। तो ये टेस्ट सीरीज के साथ साथ आप स्टडी मटेरियल भी ले सकते हैं। तो मैं फिर फिर से आ, बता दूँ आपको, एक्मे टेस्ट सीरीज NIMCET का अगर आपका ड्रीम है, सीयूईटी के लिए आप जा रहे हैं, महाराष्ट्र MCA के लिए जा रहे हैं, डीयू के लिए जा रहे हैं, तो एक्मे की टेस्ट सीरीज लीजिए। एक्मे प्रीमियम टेस्ट सीरीज ये सबसे सस्ती भी है, सबसे अफोर्डेबल है और कह सकते हो सबसे बेस्ट कंटेंट रखती है। इस बात को आप पता कर सकते हो, इंडिया के लगभग में हर जगह के बच्चे, ठीक है, बहुत सारी आ, कह सकते हो डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग्स के बच्चे भी एक्मे की टेस्ट सीरीज ले लेते हैं, ठीक है यार। तो आप इस टेस्ट सीरीज के साथ अगर जाते हैं तो इसमें क्या क्या मिलेगा बता दे रहा हूँ। रिकॉर्डेड टेस्ट मिलते हैं 600 प्लस, मतलब आप अपने मन से चैप्टर चूज करिए, टेस्ट दीजिए, सॉल्यूशन देखिए, एनालिसिस करिए, प्रैक्टिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइव टेस्ट तो डेली मिलता है। अब आप सोच रहे होगे सर जो लाइव टेस्ट निकल गए वो निकल गए यार, वो इधर मिल जाएँगे तुमको, इधर आ जाते हैं सब, लाइव टेस्ट होने के बाद इधर आ जाते हैं। ये हमारे डेली चलते हैं, राइट। आप जब भी ज्वाइन करोगे तीन चार महीने में ही आप अपने इतने सारे लाइव टेस्ट दे लोगे कि आपका परफॉर्मेंस एकदम बढ़िया हो जाएगा। Recorded test, sorry live test में टॉपिक वाइज अलग होते हैं, कंबाइंड अलग होते हैं, मॉक टेस्ट अलग होते हैं। तो आप लाइव टेस्ट पे फोकस कर सकते हो। लाइव टेस्ट के साथ साथ हमारे लाइव डिस्कशन भी होते हैं। स्टडी मटेरियल भी मिलता है आपको कि आप जो एक्मे का प्रीमियम स्टडी मटेरियल है उसको सॉफ्ट कॉपी में ले सकते हो। अगर आप हार्ड कॉपी में डिमांड करते हो तो थोड़ा बहुत एडिशनल चार्जेस लगता है आपको, वो भी मिल जाता है। और वीडियोस आपके नीड के अकॉर्डिंग आपको मिल जाते हैं। अगर आपको लगता है कि किसी कंसेप्ट में आप वीक है तो आप इस, इसके थ्रू कह सकते हो वीडियोस भी आपको दे देते हैं। आप ऐसा नहीं कि आप पूरे वीडियो मांग लो, ऐसा नहीं, ठीक है, बट आप एक दो वीडियो मांग सकते हो, ठीक है, महीने में एक दो बार, तीन बार, पाँच बार वीडियो मांग सकते हो, आपको मिल जाएँगे, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ प्रीमियम कोर्सेज की। मान लो अभी तक तो बात कर रहा था मैं बच्चों सेल्फ स्टडी के लिए। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो मैं आपको बताया कैसे कंसेप्ट, प्रैक्टिस और टेस्ट को आप अच्छा कर सकते हैं। बट अगर आपका मन है कि किसी कोचिंग के साथ एसोसिएट हो जाए तो यस, तुम ACME ACADEMY के साथ अगर आप एसोसिएट होते हो तो तीन तरीके के हमारे पास ऑप्शन है। इन तीनों तरीके के ऑप्शन में आपको सीपीटी पे फोकस मिलेगा, कंसेप्ट भी स्ट्रांग होगी, प्रैक्टिस भी होगी और टेस्ट भी मिलेगा। सबसे पहला और सबसे चीप कोर्स कोर्स है वो है रिकॉर्डेड कोर्स। काफी सस्ते में, बहुत ही अफोर्डेबल फीस में, जितना फीस आप सोच भी नहीं सकते उससे भी कम फीस में, इंडिया में सबसे कम फीस में आपको ACME ACADEMY का बहुत ही बढ़िया रिकॉर्डेड कोर्स मिल रहा है, जिसके अंदर रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे पूरा कंप्लीट ऑल फोर सब्जेक्ट्स के, और बाकायदा स्टडी प्लान के साथ की आपको पहले क्या पढ़ना है, दूसरे पे क्या पढ़ना है, तीसरे पे क्या पढ़ना है। स्टडी मटेरियल मिलेगा भाई, एक चैप्टर कंप्लीट करो, प्रैक्टिस करो बढ़िया, और टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। मतलब जो टेस्ट सीरीज अभी हमने आपको बताई वो पूरी टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, जिसमें लाइव टेस्ट, रिकॉर्डेड टेस्ट सब कुछ मिलेगा।
तो सीपीटी आपका पूरा कंप्लीट होगा रिकॉर्डेड से, बहुत कम फीस है इसकी। आप ACME ACADEMY का ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से जाके आप इसको परचेज कर सकते हो। दूसरा ऑनलाइन कोर्स, ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज में सिमिलरिटी बस एक ही डिफरेंस है। ऑफलाइन में आप हमारे क्लासरूम में आके पढ़ते हो, सिर्फ ये डिफरेंस है, बाकी यहाँ से यहाँ तक सब कुछ सेम है। यहाँ पे ऑफलाइन में आप यहाँ आके पढ़ते हो और ऑनलाइन में घर से पढ़ते हो, इसलिए इन दोनों के बैचेज भी सेम होते हैं। अभी अर्जुना और टारगेट बैच चल रहा है। अर्जुना बैच है आपके बेसिक से मीडियम तक का कंसेप्ट को बनाने के लिए और टारगेट बैच है आपके मीडियम से एडवांस लेवल को एनहेंस करने के लिए। तो आप कोई भी बैच ले सकते हो। आपको लग रहा है कि आप ड्रॉपर हैं तो आप टारगेट बैच ले सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आप बिल्कुल शुरुआत कर रहे हो तो आप अर्जुना बैच से शुरू करिए, अर्जुना बैच में रहिए। जैसे ही आपका इंप्रूवमेंट हो जाएगा, एक बार आपका बेसिक मीडियम लेवल पे सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, हम आपको टारगेट बैच में मूव कर देंगे। क्या क्या मिलता है इन दोनों में? ऑफलाइन क्लासेस में मैं आपको बता दूँ, ऑफलाइन क्लासरूम, उसके बाद सब कुछ सेम है। और ऑनलाइन क्लासेस में सबसे पहले ऑनलाइन लाइव क्लासेस मिलेगी, मतलब आपको पता चल गया टाइम टेबल रहता है पूरे वीक का, आपका लाइव क्लास रहेगा, लाइव क्लास करिए। डेली दो से तीन लाइव क्लासेस होती है, आप तीनों अटेंड कर सकते हो, दो चाहो तो दो अटेंड कर लो, दो तो कंपलसरी, एक रीजनिंग का और एक मैथ्स का। मैथ्स की डेली दो टेस्ट, दो क्लासेस होती है, एक लाइव, एक अर्जुना की भी होती है, टारगेट की भी होती है, दोनों मिलती है आपको, ठीक है। आप पहले जिसको फोकस करना चाहो उसको कर लीजिए। लाइव होने के बाद रिकॉर्डेड आ जाता है। रिकॉर्डेड दो तरीके का रहता है, जो लाइव होता है एक तो वो रिकॉर्डेड आता है और एक प्री रिकॉर्डेड भी होता है। प्री रिकॉर्डेड क्यों? क्योंकि अगर आपको लग रहा है कि कल से जो टेस्ट क्लास स्टार्ट होने वाली है लाइव में, मैं थोड़ा सा पहले उसके बारे में देखना चाहता हूँ, पढ़ना चाहता हूँ, तो प्री रिकॉर्डेड में पूरा सिलेबस आपको एक ही बार में मिल जाता है। आपने कोर्स परचेज किया, हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपको मिल गया, स्टडी मटेरियल मिलता है आपको। यहाँ पे प्लेसमेंट प्रिपरेशन शायद ही इंडिया की किसी भी इंस्टीट्यूट में या कहीं पे भी ये एक फीचर आपको एडिशनल मिलता हो शायद, क्योंकि बच्चों यहाँ पे हम आपको प्लेसमेंट के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं। यस, आपका जो एडवांस कंप्यूटर है, C language, C plus plus, data structure, DBMS, operating system, networking, algorithms, ये सारा सिलेबस, ठीक है, हम यहाँ पे कवर कर रहे होंगे। साथ ही साथ बच्चों हम लोग यहाँ पे, अ, Java full stack developer, back end developer, बहुत सारी चीजें लेके आने वाले हैं इस कोर्स में। तो प्लेसमेंट प्रिपरेशन NIMCET के साथ फ्री मिल रही है, बट जो बच्चे NIMCET के नहीं है, जो किसी दूसरे फील्ड के हैं और वो आके ज्वाइन करते हैं, तो यार वो इसकी भी उतनी ही फीस देते हैं जितनी आप इस, जितनी फीस में आपको ये एक्सेस करने के लिए ऑनलाइन मिल जाएगा, उतनी फीस में आपका NIMCET भी हो जाएगा और ये भी हो जाएगा। जब बच्चे अलग से आते हैं तो उतनी फीस में ही उनको ये मिलता है और इसकी वैलिडिटी रहेगी तीन साल की, मतलब अभी NIMCET के साथ साथ तो रहेगी रहेगी, जब तक आपका MCA नहीं हो जाएगा तब तक की वैलिडिटी रहेगी। मतलब आपकी पूरी प्लेसमेंट कराने की जिम्मेदारी हमारी है और टेस्ट सीरीज तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, जो मैंने आपको बताया। तो बच्चों ये हमारे प्रीमियम कोर्सेस हैं। अगर आप इनमें से कोई भी कोर्सेस लेना चाहते हैं तो आप इस कोर्सेस को ले सकते हो। साथ ही साथ अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको जरूरी लगी हो तो आप इसे शेयर करिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। साथ ही साथ अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर्स पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ACME ACADEMY का प्ले स्टोर से जाके ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ACME ACADEMY NIMCET कोचिंग करके मिल जाएगा आपको, और वहाँ से जाके आप इन कोर्सेज को भी देख सकते हैं। अगर आपको कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप डेफिनेटली कमेंट करिए, हम उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाएंगे। Thank you.